मित्रो एक विशेष जानकारी के लिए मैं इस कपिला गाय का की विशेषता पताने जा रहा हूँ कपिला गाय का पूरा सरीर काला होता है और इसकी आखें खुर और इसके इस्तन भी काले होते हैं यह कई साइज में मिल सकती है छोटे साइज में और बड़े साइज में भी मिल सकती है तो सबसे अच्छी कपला गाय वो होती है जिसकी आखें काली खुर काले और इस्तन काले कान भी काले और पूरा सरीर काला तो ये है कपला गाए और सबसे उत्तम होती है जिसके सींग हिलते हैं तो मैं एक विशेज जानकारी के लिए आपको कपला गाए दिखा रहा हूँ तो जिन लोगों को मिर्गी का रोख हो जाता है और उन्हें बहुत परिशानी होती है जिसको फिट्स बोलते हैं और वो अचानक गिर जाते हैं और मुह से जाग निकलता है तो उसके प्रियोग के लिए आया था ये कपला गाय का दूद कोई भी व्यक्ति अगर 40 दिन तक जितना हो सके सुबह सुबह पीएगा तो हो सकता है 200 ग्राम से 500 ग्राम तक वे कंज्यूम कर सकता है और इस ब्रेकफास्ट में कोई चाय वगरा ना ले कोई सॉफ्ट ड्रिग ना ले कोई ब्रेकफास्ट ना करें तो 40 दिन के लगातार नियमित दूद पीने से कोई भी मिर्गी जिसको म्रगी बोलते हैं का रोगी पूर्टे ठीक हो जाएगा तो मैं दो महीने से कपला गाय को ढूनना था तो आज मुझे मिली है तो एक बार और बता देता हूं कि कपला गाय की क्या पहचाने इसकी आँखें काली कान काले पूरा सरीर काला और इसके जो खुरे हैं खुर मतलब जो पैरों के निचले भाग और इसके इस्तन इस्तन भी काले होते हैं देखें तो पूरा सरीर काला होता है तो उसको बोलते हैं कपला गाय और इससे भी अच्छी एक और गाय होती है जिसक मुझे कभी मिलेगी तो अबस्षे में आपको दिखाऊंगा तो एक बार और सुन लें कि जो लोग मिर्गी रोग से परेशान है मिर्गी रोग में मिर्गी का रोग ही गिर जाता है और मुझे जाग निकलते है यह उसकी पहँचान है तो इसका सुबह सुबह जितना पी सके धारोशन दूद मलब जैसे निकलता है उसको छान कर पीए और ब्रेकफास्ट में कुछ भी न खाए सीधार दोपेर को लंच करें दोपेर का खाना खाए तो 40 दिन के अंदर मिर्गी का भेंकर से भेंकर रोग ठीक हो जाएगा तो अगर यह मेरा चैनल आपको अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब करें और अपने मित्रों को शेर करना ना भूलें अगर हो सके तो लाखी भी करें तो यह है कपला गाय जो पूरी तरह से पूरा शरीर के साथ काली होती है कान काले होते हैं आग काली होती है खुर काले होते हैं और इसके इस्तन भी काले होते हैं पूछ भी काली होती है ये है कपला गाय और कपला गाय से मिर्गी का रोग 40 दिन में बहुत ही आसानी से निकल जाता है ये सीधा साधा सा उपाय है जो भी चाहें आराम से कर सकते हैं नमस्कार नेत्रपाल दुर्गादास कुछ वहा कल्यां